इसकार दोस्तों स्वागत है आपका अपने यूटीब चनल पर मेरा नाम है संदीब आप देख रहे हैं यूटीब चनल हेल्दी लाइब आज की वीडियो बहुत खास होने वाली आज की वीडियो एक और खास मैडिसिन के उपर है जो मैडिसिंग और सौंदेरेट दोनों के का कॉंबिनेशन से यह सोप बहुत ही अच्छा है क्योंकि अभी मेरे पास जो यह मिला हुआ है तो मैं लेका है हूं केयर फॉर्मुलेशन लैप की तरफ से तो इस सोप के बारे में देखते हैं क्या है कि 75 ग्रैम्स की पैकिंग है तो देखते हैं किस काम आता है कीटो क्लीन ज चीजों में अपने काम आता है 75 ग्रैंट की पैकिंग है जो ब्रैंड का नाम है वह है कीटो क्लीन जी हां कीटो क्लीन सोप एक केर फॉर्मुलेशन लैब ने बनाया हुआ है तो इसकाम आता है जी हां यह बहुत सारे काम आता है जो आपके अगर दाद हो रखे हैं अगर तो इस टाइम पर यह कीटो क्लीन सोप बहुत काम आता है की डेंटरफ में डर्मटाइटिस में भी बहुत काम आता है तो इसकी पैकिंग इक बार देख लेते हैं उसके बॉक्स कंटेंट भी देखेंगे तो इसका कॉम्पोजिशन है जैसे कि मैंने आपको बताया कीटो को इसमें डाला गया है और इसका सोप नूडल बेस है अप्रूफ कलर रहे एक्स्टरनल यूज के लिए है और इसमें बताये रेड वर्निंग में मिल गई है इसका मतलब यह है बिना प्रिस्क्रिप्शन के या आप काउंटर से नहीं ले सकते और यहीं साइड में इसकी ब्रे में इसके और कि प्रोडक्स आते हैं जो के वारे में आपको देता रहूगा जो इसकी मैनिफेक्ट्रिंग है बीसील फार्मा थे जो हमाचल पर देश डिचा अपको को बता तो यह मैक्सिमन प्राइज का और यह अगर आप मार्केट में जाओगे तो बहुत कम रेट पे भी मिल जाता है क्योंकि लोग का मार्जिन बहुत जाता होता है और यकीन वानिए यह भारती प्रधान मंत्री जन आउजदी केंदर से मुझे सिर्फ 45 रूपीस की मिली है यह से मुझे मिलिए फाटीफाइब तो अगर आपके सर में जुएं हो रही है घॉत कम यूजब आएगा गरन वह रहे हैं कि इसी प्रका के वाली इंफेक्शन है तो उसमें आपको बहुत कामें आ जाएगा एक वारसे खोल के देखते के ब्रेंटेंड में किया है आख में एक सोप मिला है जिस पर केर की बरेंडिंग है और यह ब्लकुर सब्सक्राइब और इस निए नहां रहा है तो नॉर्मन मेडिसिन ली तो देख सकते हैं यह बिल्कुल ही गया हो चुका है चार से पांच दिन हो में तो यह बहुत अच्छा है इसे मैंने सुचा है इसका एक रिव्यू दे दूँ मैंने तब दो ले लिए थे क्या पता ना ठीक हो पर एक ही पैकिंग में ठीक हो गया है तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें अगर इसे जुड़ा कोई सवाल हो तो क झाँ झाँ